Hello friends, welcome to EduTERIA. मैं प्रवीण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में जो है महत्वपूर्ण सामान्य अध्ययन प्रश्न श्रृंखला का पैंतीसवां वीडियो। इससे पहले आपको 34 वीडियोस अपलोड किए जा चुके हैं, तो ये श्रृंखला जो है आज ही समाप्त होगी ये 35 वीडियो के साथ। तो आप इसको एक बार फिर से 1 से लेकर के 35 तक रिवीजन कर लेंगे और फिर हम लोग अब नेक्स्ट नई श्रृंखलाओं के साथ आएंगे। ये जो हमारा महत्वपूर्ण सामान्य अध्ययन का जो प्रश्न श्रृंखला चल रहा था, आज 35 वीडियो के साथ ही समाप्त किया जाएगा। साथ ही साथ अब हम लोग कुछ नए सेगमेंट और नए सेक्शन आप लोगों के लिए लेकर के आएंगे, तो उसका इंतजार कीजिएगा और हम लोग इसके बारे में डिटेल्स आपको यूट्यूब और टेलीग्राम के माध्यम से दे देंगे। फिलहाल चलते हैं आज के इस वीडियो में और इसकी श्रृंखला को शुरू करते हैं। इसके अलावा मैं बता दूं कि जितने भी वीडियोस आपको अपलोड कराए गए हैं उसके सारे पीडीएफ जो है आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आपको टेलीग्राम में जा कर के एडुटेरिया लिखना है, एडुटेरिया टेस्ट सीरीज़। ये टेस्ट सीरीज जैसे ही आप टाइप करेंगे तो इसके थ्रू आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर के ज्वाइन बटन को क्लिक करते हुए ज्वाइन कर लेंगे और यहाँ से आप हमारे सारे पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ इस 35 वीडियो की पूरी श्रृंखला को देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जा करके इसके लिंक पर क्लिक कर सकते हैं, आपको पैंतीसों वीडियो दिखाई देंगे और आप इसको क्रमशः देख सकेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की श्रृंखला को और आते हैं सबसे पहले प्रश्न की ओर। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गर्म जलधारा है? आपको पता है कि महासागरों में स्पेशली दो प्रकार की धाराओं का समावेशन देखने को मिलता है। एक ठंडी जलधारा जो ध्रुवीय क्षेत्र से चलती है और एक गर्म जलधारा जो कि विषुवत रेखीय क्षेत्र से चलती है। तो यहाँ हमसे पूछा गया है कि गर्म जलधारा क्या है। ऑप्शन है फॉकलैंड धारा, ब्राजील धारा, लेब्राडोर धारा, कनारी धारा। तो यदि आप धाराओं के नाम को याद किए होंगे तो इसका जो सही उत्तर है वो है ब्राजील धारा। Brazil, Irminger, Florida, Gulf Stream आदि जो है प्रमुख अटलांटिक महासागर की गर्म जलधाराएं हैं, जबकि लेब्राडोर, कनारी, फॉकलैंड अटलांटिक महासागर की प्रमुख ठंडी जलधाराएं हैं। नेक्स्ट प्रश्न आते हैं, दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वन में शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं? तो ऐसे वृक्ष जिनका आकार शंकु के रूप में होता है, ऐसे वृक्षों को स्पेशली शंकुधारी वन कहा जाता है। हालांकि इनका नाम शंकुधारी इनके वृक्ष के आकार पे नहीं बल्कि इनके फलों के आकार पर रखा जाता है। आते हैं शंकुधारी वन के बारे में, ये कहाँ पाए जाते हैं? टैगा वन में पाए जाते हैं, टुंड्रा वन में पाए जाते हैं, पर्वतीय वन में पाए जाते हैं, विषुवत रेखीय वन में पाए जाते हैं। तो वास्तव में ये जो क्रिसमस ट्री टाइप का जो शेप होता है ये स्पेशली पाया जाता है पर्वतीय वनों में। तो पर्वतीय वन में चौड़ी पत्ती वाले शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे चीड़, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस आदि। टैगा वन की बात करें तो ये कोनधारी वृक्ष होते हैं और ये सदाबहार वन के एक प्रकार होते हैं।
टुंड्रा वन की बात करें तो ये मुख्य रूप से जो टुंड्रा वन होते हैं ये बर्फ़ वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं और बहुत छोटे छोटे घास और मॉस और लाइकेन जैसे घास जो है वहाँ मुख्य रूप से पाए जाते हैं। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं वाला ढूंढना है। मेसाबी खान जो है ये लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। होम स्टेक खान जो है सोना के लिए फेमस है। बैलाडील जो है वो खान जो है वो लौह अयस्क के लिए फेमस है और कलगुर्नी खान जो है वो बॉक्साइड के लिए फेमस है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी, कालगुर्ली खान। कालगुर्ली खान बॉक्साइड से नहीं बल्कि कालगुर्ली खान जो है ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित सोने की बहुत ही प्रसिद्ध खान है। तो ये जो है किससे संबंधित है? सोना से संबंधित है। चौथा प्रश्न है, नमकीन क्षेत्र में पाए जाने वाली वनस्पति को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? हेलोफाइट के नाम से, लिथोफाइट के नाम से, मेसोफाइट के नाम से, हाइड्रोफाइट के नाम से। तो नमकीन क्षेत्र में पाए जाने वाली इस वनस्पति को जो मुख्य रूप से कहा जाता है वो कहा जाता है हेलोफाइट। इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा हेलोफाइट। हेलोफाइट जो है वो नमकीन क्षेत्र में पाए जाने वाली वनस्पति है, जबकि लिथोफाइट जो है चट्टानों के बीच उगने वाली वनस्पति को कहते हैं। मेसोफाइट शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की वनस्पति और हाइड्रोफास हाइड्रोफाइट जो होता है ये जल प्लावित यानी पानी के ऊपर वाले जो घास होते हैं उनको मुख्य रूप से हाइड्रोफाइट कहा जाता है। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है पीरेनीज पर्वत फ्रांस और स्पेन के मध्य स्थित है, जूरा पर्वत फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बीच स्थित है, वॉसजेस जो है ये फ्रांस और जर्मनी के बीच स्थित है। इनमें से सभी जो है वो सही सही सुमेलित है। तो आइए इसके सही उत्तर को देखते हैं और इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों के तीनों कथन जो है वो सही सही सुमेलित है। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न है, भूमध्य सागर निम्नलिखित में से किस जल संधि द्वारा अटलांटिक महासागर से जुड़ी हुई है? तो आपको अगर मैप, वर्ल्ड मैप देखेंगे तो भूमध्य सागर जो है ये एक तरह से अटलांटिक महासागर जो इस आकार में दिखाई देता है इससे जुड़ा हुआ है। तो ये जो जुड़ाव है यहाँ पर एक जल संधि देखने को मिलती है। कौन सी जल संधि है? ऑप्शन है जिब्राल्टर जल संधि, बॉस्पोरस जल संधि, बेरिंग जल संधि, डेविस जल संधि। तो अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर के बीच जो जल संधि दिखाई देती है इसे हम लोग जानते हैं जिब्राल्टर जल संधि के नाम से। सुदूर दक्षिण स्पेन और उत्तर पश्चिमोत्तर अफ्रीका के मध्य स्थित जिब्राल्टर संधि एक चैनल है जो भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, दक्षिण पूर्व एशिया निम्नलिखित देशों में कौन सा एक भूमि परिबद्ध यानी लैंड लॉक देश है, यानी भू आबद्ध देश के रूप में भी इसे जाना जाता है, लैंड लॉक देश के रूप में इंग्लिश में इसे संबोधित किया जाता है। तो दक्षिण पूर्व एशिया में कई देश हैं जिसमें से अधिकांश देश समुद्र के किनारे स्थित है, लेकिन उस क्षेत्र में कौन सा लैंड लॉक्ड एरिया है जो चारों तरफ से देशों से ही घिरा हुआ है, तो ऐसे देश को जो है भू आबद्ध या लैंड लॉक्ड कंट्री कहते हैं।
ऑप्शन है वियतनाम, कंबोडिया, थाईलैंड, लाओस। इसका जो सही उत्तर है वो है लाओस। लाओस वह देश है जो दक्षिण पूर्व एशिया का एकमात्र स्थल रुद्ध देश के रूप में जाना जाता है। इसे लैंड लॉक्ड कंट्री के रूप में जाना जाता है। इसकी राजधानी जो है वो वियनतियाने है। आठवां प्रश्न है, बंदा बहादुर की हत्या किस मुगल शासक के द्वारा की गई थी? तो बंदा बहादुर जो है वो गुरु गोविंद सिंह के मरने के बाद जो है उसने सिख के सैनिक से, सेवा को जो है नेतृत्व प्रदान किया और उसने जो है मुगलों के विरुद्ध जो है लड़ाई अपनी छेड़ी। तो उसके मौत के जिम्मेदार कौन थे? ऑप्शन है जहांगीर, औरंगजेब, फर्रुख सियर, मोहम्मद शाह। तो बंदा बहादुर जो है वो वास्तव में बंदा बहादुर ही नहीं था, बल्कि लक्ष्मण दास या माधो दास के नाम से भी जाना जाता था। वे भारत के मुगल शासकों के खिलाफ युद्ध छेड़ने वाले प्रमुख या पहले सैन्य थे, यानी सिख सैन्य थे। उन्होंने सिखों के राज्य का अस्थायी विस्तार किया। उनकी हत्या जो है मुगल बादशाह फर्रुख सियर के द्वारा करवाई गई थी। नौवां प्रश्न है, जैव आवर्धन से क्या समझते हैं? शरीर में कैंसर कोशिकाओं का तेजी से बढ़ना, उत्तरोत्तर पोषण को स्तरों में जीव में पीड़क नाशियों की मात्रा का बढ़ जाना, शरीर में सूक्ष्मदर्शी भागों का सूक्ष्मदर्शी से देखना, विशिष्ट क्षेत्र में एक जाति के सदस्यों की संख्या का अचानक बढ़ जाना। तो जैव आबद्ध जो है वो वास्तव में ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर है, उत्तरोत्तर पोषण स्तरों में जीवों में पीड़कनाशी की मात्रा बढ़ना। यानी जो आप देख रहे हैं कि बड़ी संख्या में खरपतवार नाशी, कीटनाशी, पीड़कनाशी का प्रयोग किया जाता है, तो वो धीरे धीरे जो है ये पोषण के क्रम में जो है जीव जीवों के जो पोषण स्तर है उसमें पीड़कनाशी की मात्रा यानी कीटनाशक की मात्रा बढ़ती जा रही है, जिसे जैव आवर्धन के नाम से जाना जाता है। दसवां प्रश्न है, सूची एक एवं सूची दो को सुमेलित कीजिए। सूची एक में विभिन्न वैज्ञानिक जो है वो खास करके डॉक्टरी चिकित्सीय उपकरण है और दूसरा है ये किस शरीर के भाग से संबंधित है, जैसे ईईजी मस्तिष्क से, ईसीजी हृदय से, ईओजी आँख से और ईएमजी मांसपेशी से संबंधित है। तो इस प्रकार से इसका जो सही उत्तर है वो इसी प्रकार से सही सही सुमेलित है। ग्यारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे पित्ताशय नहीं होता है? ऑप्शन है मछली में, जिराफ में, ऊंट में, चूहा में। तो किस में पित्ताशय नहीं होता है? इसका जो सही उत्तर है वो है चूहा में। अधिकतर रीढ़ की हड्डी वाले पशुओं में पित्ताशय होते हैं, परंतु घोड़ा और चूहा कुछ अपवाद है जिनमें ये पित्ताशय नहीं पाया जाता है। हालांकि बिना रीढ़ वाले जो पशु होते हैं उसमें पित्ताशय नहीं होता है, रीढ़ वाले पशुओं में ही पित्ताशय पाया जाता है, लेकिन इसके अपवाद में घोड़ा और चूहा को याद रखा जा सकता है।
बारहवां प्रश्न है, कुनैन जो कि मलेरिया के लिए एक प्रमुख औषधि है, वह किससे प्राप्त किया जाता है? तो सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा सिनकोना, कि ये किससे प्राप्त होता है? सिनकोना की छाल से। लेकिन ऑप्शन अलग है। ऑप्शन है आवृत बीजी पादप से, बैक्टीरिया से, यीस्ट से, शैवाल से। तो सिनकोना जो है एक पौधा है, इसलिए इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, आवृत बीजी पादप यानी पौधे से जो है ये प्राप्त होता है। कुनैन मलेरिया के उपचार के लिए एक प्रमुख औषधि है जिसे सिनकोना नामक पौधे की छाल से प्राप्त किया जाता है। तेरहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? ऑप्शन है वोमर, फीमर, स्टेपीज, मैलेसियस। तो इसका जो सही उत्तर है वो है स्टेपीज। स्टेपीज जो होता है ये कान की हड्डी होती है जो कि पूरे शरीर में सबसे छोटी होती है, जबकि फीमर सबसे बड़ी हड्डी या लंबी हड्डी होती है। यह मुख्य रूप से जांघों में पाई जाती है। चौदहवां प्रश्न है, परमाणु के कक्षों का को भरने का क्रम किस सिद्धांत द्वारा नियंत्रित होता है? ऑप्शन है ऑफ बाउ सिद्धांत, हाइजेनबर्ग अनिश्चितता सिद्धांत, हुंड के नियम, पाउली के अपमार्जन सिद्धांत। तो परमाणु कक्षों को भरने का जो क्रम है ये ऑफ बाउली सिद्धांत से प्रेरित है। ऑफ बाउली का नियम जो है तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने की आसान विधि प्रदान करता है। इसके अनुसार इलेक्ट्रॉन सर्वप्रथम निम्न ऊर्जा स्तर से में जाता है। जब यह ऊर्जा स्तर पूर्णतः भर जाता है तब इलेक्ट्रॉन इस ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में जाते हैं। इस प्रकार यह क्रम चलता रहता है। पंद्रहवां प्रश्न है, किस धातु से बनाई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों के पुर्जों में काम में लगाया जाता है? तो किस धातु से बनाई मिश्र धातु को लगाया जाता है? ऑप्शन है लोहा, एल्युमिनियम, तांबा, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही उत्तर है वो है एल्युमिनियम। एल्युमिनियम जो धातु होता है ये तांबे तथा लोहे की तुलना में काफ़ी हल्की होती है, इसलिए इसका प्रयोग जो है विशेष रूप से हवाई जहाज और रेल डब्बों के निर्माण में किया जाता है। सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? तो आपको पता है कि लोहे के अलग अलग रूपों में सभी में जो है कार्बन की मात्रा पाई जाती है। ऑप्शन है ढलवा लोहा, पीटवा लोहा, स्टील, मिश्र धातु, स्टील। इसका जो सही उत्तर है वो है ढलवा लोहा। ढलवा लोहा में लगभग साढ़े तीन से साढ़े चार प्रतिशत तक कार्बन की मात्रा पाई जाती है, जबकि इतना जो है वो किसी अन्य जो है लोहे में नहीं पाया जाता है। सत्रहवां प्रश्न है, गोताखोरों के सांस लेने के संबंध में क्रिया में उपयोग की जाने वाली गैस कौन सी होती है? ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन का मिश्रण, ऑक्सीजन तथा हीलियम का मिश्रण, ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण, ऑक्सीजन तथा ऑर्गन का मिश्रण।
इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी, ऑक्सीजन एवं हीलियम संयुक्त रूप से जो है ये मिला करके दिया जाता है गोताखोरों को सांस लेने के लिए। चूँकि हीलियम जो होता है वो काफ़ी हल्का होता है, जिसके कारण इसे कैरी करना आसान होता है। अठारहवां प्रश्न है, फोटोग्राफी निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? तो फोटोग्राफी में किस अम्ल का प्रयोग करते हैं? ऑप्शन है फॉर्मिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल। तो फोटोग्राफी में जो प्रयोग होता है वो होता है ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल का फेरस ऑक्जेलेट के रूप में जो है फोटोग्राफी में उपयोग किया जाता है। फॉर्मिक अम्ल चींटियों से, साइट्रिक अम्ल नींबू से और एसिटिक अम्ल जो है वो सिरका से प्राप्त किया जाता है। उन्नीसवां प्रश्न है, समतल कोण का मात्रक है रेडियन, स्टेरेडियन, सेकेंड, डिग्री। तो वास्तव में जो समतल कोण होता है इसका जो मात्रक होता है वो होता है रेडियन। समतल कोण का मात्रक रेडियन होता है, जबकि तथा घन कोण का मात्रक जो है वो स्टेरेडियन होता है। बीसवां प्रश्न है, किसी तरल की श्यानता का मापन करने वाला यंत्र का कहलाता है। विंड वेन कहलाता है, रेडियोमीटर कहलाता है, जायरोस्कोप कहलाता है, विस्कोमीटर कहलाता है। तो किसी तरल की श्यानता का मापन करने वाले यंत्र को जो है हम लोग कहते हैं विस्कोमीटर, क्योंकि यह वास्तव में विस्कोसिटी को ही मापता है। तो विस्कोमीटर किसी तरल की श्यानता को, विंड मीटर जो है पवन की दिशा को, रेडियोमीटर विकिरण को तथा जायरोमीटर कोणीय वेग को मापने का कार्य करता है। इक्कीसवां प्रश्न है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव के आविष्कारकर्ता कौन थे? हर्ट्ज, आइंस्टीन, प्लांक, बोर। किसने जो है प्रकाश विद्युत प्रभाव के आ, आ, खोज की थी? तो इसका जो सही उत्तर है वो है हर्ट्ज के द्वारा किया गया था। तो प्रकाश वैद्युत प्रभाव की खोज सर्वप्रथम अठारह सौ सतासी ईस्वी में हेनरिक हर्ट्ज ने की थी, जबकि आइंस्टीन को प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या एवं इसके नियम के आविष्कार के लिए जो है मूल रूप से श्रेय दिया जाता है। इसी कार्य के लिए उन्हें उन्नीस सौ इक्कीस में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। बाईसवां प्रश्न है, रेडियोधर्मी पदार्थ का उत्सर्जित होता है। रेडियोधर्मी पदार्थ द्वारा क्या उत्सर्जित किया जाता है? ऑप्शन है अल्फा कण, बीटा कण, गामा कण, उपरोक्त में से सभी। तो रेडियोधर्मी पदार्थों द्वारा जो है उपयुक्त सभी यानी सभी प्रकार की किरण का जो है वो उत्सर्जन किया जाता है। ऐसा पदार्थ जो रेडियो एक्टिव किरणों का उत्सर्जन करते हैं रेडियो एक्टिव पदार्थ कहलाते हैं। इनमें अल्फा, बीटा, गामा किरणों का उत्सर्जन होता है। तेईसवां प्रश्न है, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? टुंड्रा क्षेत्र में, शंकुधारी वनों में, उष्णकटिबंधीय वन में और शीतोष्ण कटिबंधीय वन में। तो वास्तव में यहाँ पूछा जा रहा है कि सर्वाधिक जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाएगी? तो इसका जो सही उत्तर है वो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन यानी सदाबहार वन जिसे हम लोग कहते हैं। तो सदाबहार वन वाले क्षेत्रों में जो है मूल रूप से जैव विविधता सबसे अधिक देखने को मिलती है।
चौबीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी नहीं है? ऑप्शन है मीथेन, जलवाष्प, ओजोन गैस, आर्गन गैस। तो वास्तव में जो वैश्विक तापन जिसे हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है, ये ग्लोबल वार्मिंग जो है वो किसके कारण आता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है मीथेन, जलवाष्प, ओजोन गैस के द्वारा ये वैश्विक तापन बढ़ता है, जबकि ऑर्गन के द्वारा इस प्रकार की कोई घटना नहीं होती है। इसके अलावा C O two, C H four, N two O, C F C, O three आदि ग्रीन हाउस गैस है, जबकि ऑर्गन जो है वो ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है। पच्चीसवां प्रश्न है, सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा होता है? यूकेलिप्टस का, सिकोया का, देवदार का, पर्णाग का। तो वास्तव में जो सबसे लंबा वृक्ष होता है ये होता है सिको, सिकोया का वृक्ष। सबसे लंबा जीवित वृक्ष सिकोया का माना जाता है। यह अमेरिका के उत्तरी कैलिफोर्निया में पाया जाता है। इसकी लंबाई लगभग सात सौ उन्यासी फीट यानी एक सौ पंद्रह मीटर तक होती है। सॉरी, तीन सौ उन्यासी फीट है यहाँ पे। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन है? तो स्टॉक एक्सचेंज जहाँ पर शेयर मार्केट का कारोबार होता है वो स्टॉक एक्सचेंज के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन है Delhi stock exchange, Bombay stock exchange, national stock exchange, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वास्तव में जो स्टॉक एक्सचेंज में सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है वो ऑप्शन बी यानी बम्बई स्टॉक एक्सचेंज जो है ये सबसे पुराना भारत का स्टॉक एक्सचेंज है। इसकी स्थापना जो है वो 1875 ईस्वी में ही हो गई थी। वर्तमान समय में 23 देश जो है इस स्टॉक एक्सचेंज में कार्यरत है। सत्ताईसवां प्रश्न है, संविधान के अनुसार इनमें से राष्ट्रपति की विधायी शक्ति कौन सी नहीं है? तो राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के तहत न्यायिक शक्ति, विधायी शक्ति, कार्यपालिका शक्ति, इसके अलावा वीटो पावर, स्वयं के द्वारा लिए जाने वाले स्वविवेकाधीन शक्ति आदि कई प्रकार की शक्तियाँ प्राप्त हैं। तो निम्नलिखित में से कौन विधायी शक्ति नहीं है? ऑप्शन है संसद के सत्र को बुलाना, संसद के सत्रावसान यानी उनके जो सेशन है उसको खुद रोकना, इसके अलावा वह उच्चतम न्यायालय से किसी भी विधि या तथ्य पर सलाह ले सकता है और अध्यादेश जारी कर सकता है। तो इस चारों कथनों में कौन सा जो है विधायी कथन नहीं है, इसका जो आ, कौन सा विधायी कथन है इसको हम लोगों को जानना है। तो एक, दो और चार ये तीनों जो है वो संसद के विधायी शक्तियों के अंतर्गत आते हैं, जबकि ये जो तीसरा है यह वास्तव में न्यायिक शक्ति के अंतर्गत आता है, ना कि विधायक शक्ति के अंतर्गत। अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए एक ग्राम पंचायत में एकाधिक ग्राम हो सकते हैं। बी, ग्राम सभा की बैठक प्रत्येक ग्राम में होती है। सी, ग्राम पंचायत की बैठक ग्राम पंचायत के मुख्यालय में होती है। और डी, ग्राम पंचायत की बैठक प्रत्येक ग्राम में होती है। तो कौन सही नहीं है? इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है। ग्राम पंचायत की बैठक किसी भी गाँव में नहीं बुलाई जा सकती है, बल्कि मुख्य रूप से जो उसका मुख्यालय क्षेत्र होता है उसी में जो है ग्राम पंचायत की बैठक का आयोजन किया जाता है, जिसे पंचायत भवन आदि के नाम से जाना जाता है। उनतीसवां प्रश्न, भारतीय संविधान का भाग 16 किससे संबंधित है? ऑप्शन है प्रशासनिक अधिकरण से, अखिल भारतीय सेवाओं से, वित्त आयोग से, कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध से ये संबंधित है। तो ये जो भाग 16 है भारतीय संविधान का, यह कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंधों के संबंध में आदेश जारी करता है। तीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में क्रमशः कितने प्रकार के न्याय, कितने प्रकार की स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व का वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए तीन पाँच दो एक, एक तीन पाँच दो, दो तीन, दो पाँच तीन एक और पाँच दो एक तीन। बात करें तो ये इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है तीन पाँच दो एक। प्रस्तावना में न्याय सामाजिक और आर्थिक और राजनीतिक रूप में दिया जाता है। इसके अलावा प्रस्तावना में स्वतंत्रता पाँच प्रकार के दिए गए हैं। पाँच प्रकार की स्वतंत्रता से तात्पर्य है विचार की अभिव्य-, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। स्वतंत्रता प्रस्तावना में समानता दो प्रकार की बताई गई है, प्रतिष्ठा के स्तर पर समानता और अवसर के स्तर पर समानता। और भ्रातृत्व में एक ही शब्द का प्रयोग किया गया है जिसका नाम है बंधुता। आते हैं इकतीसवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किससे संबंध में राज्यसभा का अनन्य अधिकार है, यानी एक स्पेशल पावर राज्यसभा को मिलता है। ऑप्शन ए राष्ट्रपति को अपदस्थ करने हेतु कार्रवाई प्रारंभ करने में, ऑप्शन बी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को अवध करने हेतु कार्यवाही करने में, एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु संस्तुति करने में, और इनमें से कोई नहीं। तो इन सभी कथनों में अगर बात करें तो राज्यसभा का जो सबसे विशेष कथन है वो ऑप्शन सी है, एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन के संबंध में जो है ये संबंधित है राज्यसभा को विशेष पावर। आर्टिकल 312 के तहत राज्यसभा को राज्यसभा में उपस्थित एवं मतदान करने वाले सदस्यों से कम से कम दो तिहाई सदस्यों से बहुमत प्राप्त कर अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन या समापन किया जा सकता है। बत्तीसवां प्रश्न है, भारत के संविधान में किस भाग में हम नागरिकता से संबंधित प्रावधानों को पाते हैं? तो भारतीय संविधान में कुल 22 भाग हैं, तो किस भाग में नागरिकता है? ऑप्शन एक, सॉरी, भाग एक, भाग दो, भाग नौ, भाग ग्यारह। इसका जो सही उत्तर है वो है भाग दो। भाग दो के अंतर्गत जो है भारतीय संविधान में नागरिकता से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद पाँच से लेकर के ग्यारह के बीच दिया गया है।
तैंतीसवां प्रश्न है, महाबलीपुरम में स्थित मंदिर संबंधित है। तो महाबलीपुरम में जो आ, आ, मंदिर स्थित है ये किससे संबंधित है? ऑप्शन है चंदेल शासकों से, पल्लव शासकों से, चोल शासकों से, राष्ट्रकूटों से। तो महाबलीपुरम का रथ मंदिर जो है ये वास्तव में पल्लव शासकों की देन है। पल्लव शासकों में मुख्य रूप से जो ये मंदिर बनाया गया ये नरसिंह वर्मन के द्वारा जो है ये बनाया गया था और पल्लवों की राजधानी जो थी वो कांचीपुरम में इसकी राजधानी थी। चौंतीसवां प्रश्न है, अशोक द्वितीय के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन है कनिष्क, फिरोज शाह तुगलक, समुद्रगुप्त, शेर शाह सूरी। तो इसका जो सही उत्तर है द्वितीय अशोक के रूप में जाना जाता है कनिष्क को। इसका जो सही उत्तर है वो है option number A Kanishka. Kanishka जो है वो अशोक के समान ही दयालु था, साथ ही साथ उसने बौद्ध धर्म को अपनाया था और विश्व प्रसिद्ध सिल्क मार्ग का प्रतिपादन भी कनिष्क के द्वारा ही किया गया था। तो इस कारण उसे द्वितीय अशोक के नाम से भी जाना जाता है। पैंतीसवां प्रश्न है, ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन लंदन में है, इंडियन ईस्ट इंडिया एसोसिएशन कलकत्ता में है, नेशनल इंडिया एसोसिएशन जो है ये लंदन में है और इंडियन एसोसिएशन जो है ये बम्बई में है। तो वास्तव में जो कौन सुमेलित नहीं है ढूंढना है, तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन डी दो और चार जो है ये सही उत्तर नहीं है, क्योंकि ईस्ट इंडिया एसोसिएशन जो है ये लंदन में नहीं बल्कि कलकत्ता में स्थापित किया गया था। इसके अलावा इंडियन एसोसिएशन जो है ये कलकत्ता से संबंधित है, ना कि बम्बई से संबंधित है। अब आते हैं छत्तीसवें प्रश्न की ओर। छत्तीसवां प्रश्न है, भारत में नारी आंदोलन किनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था? ज्योतिबा फूले की प्रेरणा से, एनी बेसेंट की प्रेरणा से, सरोजिनी नायडू की प्रेरणा से और रामाबाई की प्रेरणा से। तो सबसे पहले जो भारत में नारी आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया गया ये किया गया ज्योतिबा फूले द्वारा। तो ज्योतिबा फूले के सहयोग से भारत में नारी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। उन्होंने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना भी की थी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा गया है। सैंतीसवां प्रश्न है, गदर पत्रिका का प्रकाशन सर्वप्रथम किस भाषा में किया गया था? ऑप्शन है हिंदी भाषा में, अंग्रेजी भाषा में, बंगाली भाषा में, उर्दू भाषा में। तो गदर पत्रिका जो थी, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस थी, जो कि विदेशों से प्रकाशित होती थी, ये किस भाषा में हुई थी? तो सबसे पहले इसकी जो भाषा थी वो अंग्रेजी थी। गदर पत्रिका का प्रकाशन सर्वप्रथम अंग्रेजी भाषा में किया गया था। यह पत्रिका 1913 में छपने लगी थी। इसके पश्चात इसका प्रकाशन पंजाबी तथा उर्दू भाषा में भी होने लगा था। अड़तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन डेनमार्क की राजधानी नहीं है? सॉरी, राजधानी है। ऑप्शन है बेरूत, कोपनहेगन, ओटावा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो राजधानी के रूप में चिन्हित किया गया है वो चिन्हित किया गया है ऑप्शन बी कोपनहेगन को। डेनमार्क की राजधानी कोपनहेगन है। यहाँ की मुद्रा का नाम डेनिश क्रोन है। डेनमार्क के संसद का नाम जो है वो फॉलकेटिंग है। लेबनान की राजधानी बेरूत है और कनाडा की राजधानी ओटावा है।
उनचालीसवां प्रश्न है, बाली बाली आरिक द्वीप समूह जो है ये कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए काला सागर में, ऑप्शन बी दक्षिण चीन सागर में, ऑप्शन सी भूमध्य सागर में और ऑप्शन डी कैस्पियन सागर में स्थित है। तो बलियारिक द्वीप जो है ये वास्तव में जो है ये भूमध्य सागरीय क्षेत्र में स्थित है। यह <clears throat> चार पांच द्वीपों का एक समूह है जो कि पर्यटन का विशेष केंद्र माना जाता है। चालीस चालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? ऑप्शन ए है काली मिट्टी को स्थानीय भाषा में रेगुर कहा जाता है। दूसरा है क्रेब्स के अनुसार रेगुर मिट्टी अनिवार्य रूप से एक परिपक्व मिट्टी है जिसमें आर्द्रता नमी धारण करने की उच्च क्षमता होती है। तीसरा है काली मिट्टी में आर्द्रता और नमी धारण की उच्च क्षमता होती है। ऑप्शन डी काली मिट्टी हिमालयन क्षेत्र में पाई जाती है। तो कौन सा कथन इन चारों में गलत है उसको ढूंढना है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है ये <clears throat> सही उत्तर को दर्शा रहा है, यानी काली मिट्टी जो है वो हिमालयन क्षेत्र में नहीं बल्कि मुख्य रूप से जो है दक्कन क्षेत्र में पाया जाता है, जहाँ पर लावा से बने हुए चट्टानों के टूटने से काली मिट्टी का निर्माण हुआ है। इसके अलावा अन्य तीनों कथन जो है वो सही है। इकतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में किसके मुहाने पर पक्षी के पंजे यानी बर्ड्स फुट की आकृति वाला डेल्टा बनता है? होंगहो नदी, डेन्यूब नदी, मिसिसिपी नदी और नील नदी। तो पक्षी के पंजे जैसा जो डेल्टा क्षेत्र जो है यह बनाया जाता है मिसिसिपी नदी द्वारा। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो मिसिसिपी नदी है। बयालीसवां प्रश्न है, फेयरवेल केप निम्नलिखित में से किस देश का दक्षिणतम जो है वो बिंदु के रूप में जाना जाता है? जैसे भारत का दक्षिणतम बिंदु अंडमान निकोबार में जो है दक्षिणतम बिंदु जो है वो इंदिरा पॉइंट के रूप में जाना जाता है। उसी प्रकार से फेयरवेल केप जो है वो किसका दक्षिणतम बिंदु है? ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका और आयरलैंड। इसका जो सही उत्तर है वो है New Zealand. Farewell cap New Zealand का दक्षिणतम बिंदु है, जबकि दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणतम बिंदु उत्मासा अंतरीप के रूप में जाना जाता है। तैतालीसवां प्रश्न है, गंगा नदी निम्नलिखित में से सहायक नदियों पर विचार कीजिए। गंडक, कोसी, घाघरा, गोमती चारों ही जो है वो गंगा की सहायक नदी है। उपयुक्त नदियों का पूर्व से पश्चिम की ओर अनुक्रम निम्नलिखित में से कौन होगा? तो यदि भारत में अगर देखेंगे कि ये गंगा नदी निकल के इस प्रकार से बहती है तो ये पूरब से पश्चिम की ओर कैसे हम इसको अरेंज करेंगे? तो सबसे पहले यहाँ बिहार में कोसी नदी, फिर कोसी नदी के बाद जाएंगे तो गंडक, और फिर गंडक के बाद बढ़ेंगे तो <clears throat> घाघरा, गोमती। तो इस प्रकार से जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन सी है। पहले कोसी, फिर गंडक, फिर घाघरा और फिर गोमती नदी इसकी सहायक नदियां हैं।
चौवालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों के गठन करने के लिए निर्देशित करता है? अनुच्छेद 32, अनुच्छेद 40, अनुच्छेद 44, अनुच्छेद उनचास। तो वास्तव में ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित आर्टिकल जो है वो अनुच्छेद 40 में दिया गया है। संविधान के अनुच्छेद 40 में वर्णित है कि राज्य ग्राम पंचायतों का गठन करने के लिए कदम उठाएगा और उनको ऐसी शक्तियाँ तथा प्राधिकार प्रदान करेगा जो उन्हें स्वायत्त शासन की इकाइयों के रूप में कार्य करने के योग्य बनाने के लिए आवश्यक है। पैंतालीसवां प्रश्न है, किस चार्टर्ड एक्ट के तहत भारत में ईसाई मिशनरियों को धर्म प्रचार एवं अंग्रेजी शिक्षा की अनुमति प्रदान की गई थी? तो भारत में ईसाई मिशनरियों को प्रवेश करने एवं धार्मिक प्रचार करने के जो आदेश मिला था वो किस चार्टर्ड एक्ट के तहत मिला था? ऑप्शन है चार्टर्ड एक्ट सत्रह सौ तिरानवे, चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तेरह, चार्टर्ड एक्ट 1833 और चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तिरपन। इसका जो सही उत्तर है वो है चार्टर्ड एक्ट 1813। 1813 के चार्टर एक्ट के तहत ही कंपनी के द्वारा जो है भारत में व्यापार के एकाधिकार को समाप्त किया गया तथा भारत में जो है शिक्षा के लिए जो है विशेष रूप से कार्य करना यानी एक लाख रुपए देना शुरू किया गया तथा ईसाई मिशनरियों को भारत में धार्मिक प्रचार करने की इजाज़त दे दी गई। छियालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय ऐसा है जिसे मूल कर्तव्य तथा राज्य के नीति निर्देशक तत्व दोनों में शामिल किया गया है? ऑप्शन है लोक संपत्ति की सुरक्षा करना, पर्यावरण, वन और वन्य जीवों की रक्षा और अभिवृद्धि, हमारी समाज <clears throat> सामाजिक संस्कृति की समृद्ध विरासत को प्रति सम्मान रखना, सहकारी समितियों को प्रोत्साहित करना। तो इसमें से कौन सा ऐसा पॉइंट है जो मूल कर्तव्य एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्व दोनों में दिया गया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, पर्यावरण के संबंध में। तो वास्तव में नीति निर्देशक तत्व के आर्टिकल 48 क में तथा मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत एक कर्तव्य के रूप में पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन एवं वन्य जीवों की रक्षा का उल्लेख किया गया है। सैंतालीसवां प्रश्न है, पंचायतों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? पंचायतों के चुनाव का आयोजन राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी, प्रत्येक पंचायत अपनी प्रथम बैठक के आयोजन की तिथि से आरंभ करके पाँच वर्ष तक कायम रहती है। ऑप्शन सी, ग्राम पंचायतों का मुख्य कार्य ग्रामीण विकास में सहयोग करना होता है। तथा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, यानी कोई गलत नहीं है बल्कि सभी के सभी कथन जो है वो सही है। तो इसका सही उत्तर अगर हम लोग देखें तो ऑप्शन डी है, यानी कोई भी कथन जो है गलत नहीं है, तीनों के तीनों कथन जो है वो सही है। वास्तव में पंचायतों का चुनाव जो है वो भारत निर्वाचन आयोग नहीं बल्कि राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा ही कराया जाता है।
अड़तालीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में शामिल समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व के आदर्श को प्रेरणा के रूप में कहाँ से लिया गया है? तो समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व जो है ये किस देश से अधिग्रहित है? अमेरिका के क्रांति से, फ्रांसीसी क्रांति से, रूसी क्रांति से, चीनी क्रांति से। तो ये समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व की जो धारणा है ये फ्रांसीसी क्रांति की देन मानी जाती है। फ्रांसीसी क्रांति के अंतर्गत जो है इसका विकास हुआ था, जो कि सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ निन्यानवे तक चला था। उनचासवां प्रश्न है, यूएनडीपी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम का मुख्यालय है option Geneva, New York, the Hague, Washington DC. इसका जो सही उत्तर है वो है न्यूयॉर्क में। यूएनडीपी का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है ये एवं इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में किया गया था। UNDP United Nation Development Programme के नाम से जाना जाता है। लास्ट प्रश्न है आज का, उड़ने वाला स्तनपायी निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शन है जगुआर, शुतुरमुर्ग, पेलिकन और चमगादड़। तो इन चारों में जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी, चमगादड़ जो है वास्तव में एक पक्षी नहीं बल्कि स्तनधारी जीव होता है। चमगादड़ आकाश में उड़ने वाला स्तनधारी जीव के रूप में जाना जाता है, जो पक्षी वर्ग में नहीं आकर के जो है स्तनधारी वर्ग में आता है। इसे पूर्ण रूप से निशाचर प्राणी के रूप में गिना जाता है तथा एकमात्र स्तनधारी है जो उड़ सकता है। तो ये थे हमारे 50 प्रश्नों की आज की श्रृंखला। उम्मीद करते हैं कि ये श्रृंखला आपको पसंद आई होगी। तो लाइक और कमेंट्स करें, साथ ही साथ अपने आसपास एक पेड़ पौधा जरूर लगाएँ और या आसपास में हरियाली बनाए रखें, जीवन में खुशहाली रहे। इन्हीं अभिलाषाओं के साथ हम लोग समाप्त करते हैं इस 35 प्रश्नों सॉरी 35 सीरीज़ के वीडियोज़ के साथ इस श्रृंखला को। अब नई श्रृंखलाएं आपके लिए उपलब्ध कराई जाएंगी, जल्द ही इसकी सूचना आप लोगों को दे दी जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों एडुटेरिया को इतना सपोर्ट करने के लिए और इसके साथ बने रहने के लिए और अपने लाइफ में आगे बढ़ने के लिए मेहनत करने के लिए। Thank you.